जहां सभी लोग लोकडाउन में अपने घर में हैं वहीं आरा के अहिरपुर्वाय स्थित नित्यानंद वर्मा के माकान में पिछले तीन दिनों से जहरीले पांच पीट के साप निकल रहे हैं जिस इस बीच घर के लोग दहसत में तीन दिनों से तीन बड़े जहरीलो सांपो को गधर के सदस्यों के द्वारा और अगल बगल आसपास के लोगों के दौरा क्या परसानी है तीन दिनों साप कर दो नहीं है कि रोज रात में बड़ा बड़ा साप निकल रहा है घर में तो अभी मतलब किया अपने फोन किया किया लेकिन डियम ओफिस हम को कोई रिस्पॉंस नहीं मिला उनों ने सिर्फ बन विभाग का नंबर दे दिया कि आप बात कीज सब्सक्राइब कराने वाले हैं अइरपुर्वा वार्ड नमर उन्तिस से लगतार साप निकल रहा है कि देखे हमारे घर के बगल में हमारे चचा है उनके घर में साप बहुत जरीला और एक दिन नहीं तीन दिन निकला अभी और साप उसमें है हमारे जो भीया है उन्होंने यहां और ठाना में बताया बन विभाग को किया वहां को रिस्पॉan नहीं तक फोन उठानी रहे है इस्तिती यह है कि वो लोग घर में रहने हैं लौकडाएं का समय है लेकिन लौकडाएं का पालन बुलक नहीं कर पा रहे है इसलिए कि हुम आपके चैनल के माधम से यह गो लगता है कि देखे वो पुराना मकान है और बड़े-बड़े सांप निकले हैं तीन दिन लगातार कल रात में आदमी सो नहीं पाया है पर सो भी वही इस्तिती थी और सांप अभी और हैं उसमें जहिले सांप आप देख सकते हैं जो सांप है इतना लगबग 5 फिट से उपर है आप लोग अपने अस्तर से कोई परियास किया है हम लोग अपने अस्तर से यहां धनुपरा में धारा में कुछ लोग आये थे नट वो लोग धुआ हुआ हुआ करके परियास बहुत सारा किये लेकिन वो निकाल नहीं पाए लेकिन हम लोग अपने माध्यम से कुछ लोगों झालो और झालो होसे,"